हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे class six सब्जेक्ट science की worksheet 1। डेट है इसकी 6 जुलाई 2021 और इसको शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Mindboostingclasses को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, जिससे सबसे पहले न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों के पास ही पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं वर्कशीट को। सॉर्टिंग मटेरियल इनटू ग्रुप। ये वर्कशीट आपके science के chapter 4 sorting material into group से है और इसी चैप्टर की ये वर्कशीट है। और ये जो चैप्टर है science का वो हमारे चैनल पे अपलोडेड है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। आप साथ-साथ चैप्टर भी समझ लीजिए, जिससे आपको वर्कशीट करने में ईजी रहे, आपको नॉलेज आपकी बढ़ती रहे और साथ ही साथ चैप्टर समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके चैप्टर में सब कुछ होता है, तो आप चैप्टर ज़रूर समझिएगा, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं वर्कशीट की। Look at the given figure and answer to the following questions. तो इसमें हमें क्या दे रखा है, दो पिक्चर दे रखी हैं। इन पिक्चर को देखकर हमें फॉलोइंग क्वेश्चन, जो क्वेश्चन पूछे गए हैं ना, उनके आंसर्स देने हैं। तो ये रही आपकी पिक्चर्स। इसमें एक पिक्चर आपको इस तरीके की दे रखी है जिसमें सारे वेजिटेबल और फ्रूट यानी फल और सब्जियां मिली हुई हैं। दूसरी पिक्चर ऐसी है जिसमें सारे फल और सब्जियां एक जगह इकट्ठी हैं। जैसे देखिए यहाँ पर आपकी कैप्सिकम, यहाँ पर पत्ता गोभी है तो पत्ता गोभी ही मिलेगा, अंडे एक जगह पर हैं, एग्स और ब्रोकली एक जगह पर है, कैरेट्स एक जगह पर हैं, तो सारे एक जगह पर इस तरीके से अरेंज करे हुए हैं। तो इसमें बोला है what do you see in figure 1 and 2। First question आपका ये है कि पहले फिगर और दूसरे फिगर में आपको क्या दिखाई दे रहा है। तो हमें वेजिटेबल और फ्रूट दिखाई दे रहे हैं, है ना। तो we see vegetable and fruit in both the figures, ये इसका आंसर है। नेक्स्ट है is it easy to find things from the both figure. क्या दोनों फिगर में चीज़ें ढूंढना आसान है? तो इसका आंसर हो जाएगा नो। नो क्यों? क्योंकि देखिए जो आपका फर्स्ट फिगर है अगर आप इसमें देखें तो आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा चीज़ें ढूंढना, जबकि दूसरे वाले फिगर में काफ़ी अच्छी तरीके से चीज़ें को मेंटेन कर रखा है, तो इसमें आपका लिए ईजी हो जाएगा। तो दोनों फिगर में ईजी नहीं है, फिगर 2 में फाइंड करना ईजी है। तो ये हो जाएगा हमारा नो। थर्ड है how is figure 1 different from 2। Figure 1 figure 2 से डिफरेंट क्यों है, अलग क्यों है? तो इसका आंसर है in figure 1 all vegetables and fruits are placed together, whereas in figure 2 each fruit and vegetable is sorted and placed in a group. तो इसका आंसर हमें ये लिखना है, मतलब कि देखिए फिगर 1 में सारे वेजिटेबल और जो फ्रूट हैं वो सारे एक साथ रखे हुए हैं, जबकि फिगर 2 की अगर हम बात करें तो उसमें हर एक फ्रूट और वेजिटेबल को छाटा है और समूह बनाया है, उनका ग्रुप बनाया है अच्छी तरीके से, इसलिए फिगर 2 में कोई भी चीज़ ढूंढना आसान रहेगा। तो इसका ये आंसर है हमारा। उसके बाद in which case it is easier to find thing.
मतलब कौन से फिगर में चीज़ें ढूंढना आसान है। The things in figure two are easier to find, यानी फिगर टू की चीज़ें ढूंढना आसान है। इसका ये हमारा आंसर हो जाएगा। फिफ्थ है according to you what could be the reason of question four. अब ये जो क्वेश्चन फोर हमने बोला है, हमने ये बोला है क्वेश्चन फोर में कि फिगर टू, इस वाले फिगर में चीज़ें ढूंढना आसान है। तो हमने ऐसा क्यों बोला, आसान क्यों है, कारण बताइए। तो यहाँ पर ये पूछा गया है, तो क्यों आसान है। आंसर है इसका, in figure two all the vegetable and fruits are arranged in a systematic order. इसका आंसर आपको ये लिखना है। इसका मतलब है कि फिगर टू में सारी वेजिटेबल और फ्रूट अरेंज की गई हैं एक सिस्टमेटिक ऑर्डर में, यानी एक, एक तरीके से व्यवस्थित क्रम में, अच्छी तरीके से, ठीक है। तो इसका आंसर ये हो जाएगा। That's why it is easy to find anything in figure two. इसीलिए ये ईजी है, जिससे हम फिगर टू में मतलब कुछ भी ढूंढ सकते हैं। तो आप ये आंसर लिख देंगे क्वेश्चन फिफ्थ का, और ये हमारा ये कंप्लीट हो जाता है। Seeing both the figure one and two, it is found that vegetable different from each other in colour, size, shape and texture, texture etcetera. तो हमने दोनों फिगर देखे, इनमें हमें पता चला कि सारी वेजिटेबल और जो फल हैं वो एक दूसरे से बहुत अलग हैं। कोई नीले रंग का, नीले रंग का नहीं, कोई रेड कलर का है, कोई येलो कलर का है, मतलब बहुत अलग अलग कलर के हैं, है ना। तो ये चीज़ है। So arranging and grouping them makes it easier to find them. अगर सारे एक जगह पर ऐसे ही वेजिटेबल पड़ी हैं, जैसे फिगर वन में सारी एक जगह पड़ी हैं, अगर हम क्या करें, इनको अरेंज करें, अरेंजिंग एंड ग्रुपिंग, अरेंज करें और इनको अच्छी तरीके से ग्रुपिंग का मतलब होता है अरेंज कर लीजिए पहले। मान लीजिए हमारे पास कई सारी वेजिटेबल हैं, पहले तो हम उनको अरेंज करेंगे, एक साथ रखेंगे, उसके बाद उनमें से छाटेंगे। जैसे के लिए वेजिटेबल में हमारे पास जो टमाटर है उसको अलग रख दीजिए, जो ब्रिंजल है उसको अलग रख दीजिए। तो इस तरीके से हम ये वाली फिगर हमें ग्रुप्ड है ये वाली फिगर, ठीक है। तो इसमें ये बोला गया है कि अरेंज और ग्रुपिंग करने से कोई भी चीज़ ईजियर हो जाती है ढूंढना। अगर हम इस फिगर वन की तरह कोई भी चीज़ रखेंगे तो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ग्रुपिंग इसलिए ज़रूरी होती है किसी भी चीज़ की। तो अब यहाँ पर देख लीजिए, the process of sorting things on some basis and grouping them is called classification. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसी प्रोसेस जिसमें हम छाटें और उनका समूह बनाएं, जैसे इस फिगर में बना रखा है, इस, उसको हम कहते हैं क्लासिफिकेशन। तो हम कह सकते हैं कि फिगर टू में क्लासिफिकेशन करा गया है सारी वेजिटेबल और फ्रूट्स का, ठीक है। क्लासिफिकेशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ को सॉर्टिंग करना और ग्रुपिंग करना। सॉर्टिंग का मतलब होता है छांटना, ग्रुपिंग का मतलब अच्छी तरीके से रखना, समूह बनाना।
इस प्रोसेस को हम क्लासिफिकेशन कहते हैं। ठीक है, तो ये आपको याद में रखना है क्लासिफिकेशन किसे बोलते हैं। अब let us do it. Look at these two thing, one is red tomatoes and the other is red balls. You have to separate them. Think and write what are the similarity and differences between them which help you in grouping them. अब यहाँ पर बोला गया है कि इस फिगर को देखिए, इस, अ, पिक्चर को देखिए, इसमें क्या है, रेड कलर के टमाटर हैं और लाल कलर की गेंद यानी बॉल हैं जिनसे आप खेलते हैं। तो ये हमारे टमाटर हैं और यहाँ पर ये जो आपको दिख रही है ये लाल रंग की ही गेंद है। तो टमाटर भी रेड हैं और बॉल्स भी रेड हैं। ठीक है, तो इस पिक्चर में आप इसे ग्रुपिंग, इनकी ग्रुपिंग कैसे करेंगे, इनको अलग-अलग समूह कैसे बनाएंगे, इनका क्लासिफिकेशन इनकी कैसे करेंगे। तो हमें क्या करना है, you have to separate them, हमें इन, इन्हें एक दूसरे से अलग करना है। Think and write what are the similarity and differences between them which help you in grouping them. अब इन्हें अलग करने के लिए, ग्रुप, ग्रुपिंग करने के लिए इनकी क्या-क्या इनमें समानताएं हैं और क्या-क्या इनमें असमानताएं हैं, यानी क्या-क्या चीज़ें, अ, इनमें सेम हैं और क्या-क्या चीज़ें इनमें अलग हैं, ये हमें फाइंड आउट करना है, ये हमें पहचानना है, क्योंकि हम इन्हें अलग करेंगे तो इस टेबल को पूरा करना है जो कि मैंने पूरी कर रखी है। अब देखिए सिमिलैरिटी, इनमें क्या-क्या सिमिलैरिटी है, क्या-क्या चीज़ें इनमें एक जैसी हैं। कलर, कलर इनका एक जैसा है, सिमिलर है। बिकॉज क्यों सिमिलर है, क्योंकि both are red in colour, दोनों ही लाल रंग के हैं। अगर हम डिफरेंट की बात करें तो कलर में नॉट डिफरेंट, कलर में ये डिफरेंट नहीं है, कलर में ये सिमिलर है because both are red in colour. Shape की बात करें तो शेप में नॉट डिफरेंट यानी अलग नहीं है, सिमिलर है, नॉट डिफरेंट यानी अलग नहीं है, ये सिमिलर है। बिकॉज क्यों सिमिलर है, बोथ आर राउंड, क्योंकि दोनों ही गोल हैं, दोनों ही गोल हैं, आप देख पा रहे होंगे। साइज, साइज, साइज इनका नॉट सिमिलर, सिमिलर एक जैसा साइज इनका नहीं है, डिफरेंट साइज है। अब सिमिलर क्यों नहीं है, क्योंकि tomato is big and ball is small in size. टमाटर तो बड़ा है साइज में और जो बॉल है वो छोटी है, इसलिए ये डिफरेंट है, सिमिलर नहीं है। एडिबल, एडिबल का मतलब होता है खाना, खा सकते हैं इनको, खाने में तो ये डिफरेंट है, मतलब <laughs> हम टमाटो को थोड़ा ना खा सकते हैं, तो not similar because ball is hard, ball तो हार्ड है, उसको हम नहीं खा पाएंगे। Tomato is soft, tomato soft होता है और उसको हम खा पाते हैं, बॉल से तो खेला जाता है, कौन सा हम उसे खाते हैं। तो एडिबल में बॉल नहीं आएगी, एडिबल में टोमेटो आएगा, तो ये डिफरेंट है। ठीक है, इस तरीके से आप इसको पूरा करेंगे। उसके बाद हिंट यहाँ पर दे रखी है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं, soft, hard, rough, smooth, soluble, insoluble, heavy, light, transparent और ट्रांसलूसेंट। तो ये हिंट बॉक्स है। वैसे हमने इस तरीके से टेबल पूरी कर लिया, आप ही इसी को लिख लीजिएगा, नहीं तो आप अपने तरीके से हिंट से भी यूज़ कर सकते हैं चाहें तो।
आप देखते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, despite the similarity in shape and colour of the object they still different from each other. यहाँ पर बताते हैं कि जो टमाटो और गेंद हैं, बॉल और टमाटर हैं, उनमें कितनी सारी सिमिलरिटी हैं। एक तो उनका शेप गोल है और उनका कलर लाल है, लेकिन फिर भी वो एक दूसरे से कितने डिफरेंट हैं। क्यों डिफरेंट है? क्योंकि टमाटर बड़ा है, बॉल छोटी है, खा नहीं सकते बॉल को, टमाटर को खा सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारी वर्कशीट फिनिश होती है। इसमें हमने यही क्वेश्चंस करे हैं और जाना है कि क्लासिफिकेशन किसको कहते हैं। The process of sorting things on some basis and grouping them is called classification. तो ख़त्म होती है हमारी वर्कशीट। कैसी लगी आपको आप बता सकते हैं, समझ आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.